भारत के पूर्व कप्तान व क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी अपने खेल और काम को लेकर अक्सर चर्चा में बने रहते हैं। एक बार फिर से महेंद्र सिंह धोनी सुर्खियों में बने हुए हैं। हाल ही में उन्होंने एक दिव्यांग फैन के साथ मुलाकात की और जिस तरह का व्यवहार किया, उसने सभी का दिल जीत लिया है। लावण्या एमएस धोनी से मिलने की चाहत थी, जिसे पूर्व भारतीय कप्तान ने पूरा कर दिया। विभिन्न मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक लावण्या से मिलने धोनी खुद उसके पास पहुंच गए। धोनी से मुलाकात की तस्वीरें लावण्या ने अपनी इंस्टाग्राम पर शेयर की है। लावण्या ने लिखा, उनसे मिलने का एहसास कुछ ऐसा है जिसे मैं शब्दों में बयान नहीं कर सकती। वह दयालु, मधुर और मृदुभाषी इंसान है। जिस तरह से धोनी ने मुझसे मेरे नाम की स्पेलिंग पूछी और उन्होंने मुझसे हाथ मिलाया, जब धोनी ने कहा कि रोना नहीं और उन्होंने मेरे आंसू पोछे, तो यह मेरे लिए अति आनंद का पल था। लावण्या ने एमएस धोनी को उनकी एक स्केच गिफ्ट किया। लावण्या ने पोस्ट में लिखा, उन्होंने खास तोहफे के लिए मुझे धन्यवाद कहा। उन्होंने कहा कि वह खास गिफ्ट को अपने साथ ले जाएंगे। उन्होंने मुझसे जो शब्द बोले वे मुझे हमेशा याद रहेंगे। उन्होंने मुझे अपना कीमती समय दिया जिसे मैं शब्दों के माध्यम से व्यक्त नहीं कर सकती। कुछ इसी तरह से उन्होंने अपने दिव्यांग फैन के साथ मिलकर उसकी इच्छा पूरी की और उसके साथ बहुत ही प्यार से बातचीत की। धोनी के साथ मुलाकात का वीडियो उनकी फैन के द्वारा सोशल मीडिया पर शेयर किया गया है, जो कि लोगों को बहुत पसंद आ रहा है।